दोस्तों, एक मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने बताया था कि GSTR-2 को कैसे क्लीन किया जाएगा। इस तरह का जो डेटा होता है, यानी कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये डेटा है। इसमें मैंने बताया था कि आपका बोल्ड आ रहा है, नेम वगैरह सब रिपीट आ रहे हैं, इसके बाद ब्लैंक रो है, इसको कैसे क्लीन किया जाएगा। उस वीडियो में मैंने थोड़ा लॉन्ग तरीका बता दिया था। बाद में किसी बंदे ने कमेंट किया कि सर इससे और शॉर्ट तरीका है, ये आप एक्सप्लेन करिएगा वीडियो में, तो वो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो मुझे लगा कि तरीका बताना चाहिए जिससे कि आपका वन क्लिक में काम हो जाए। तो छोटी सी वीडियो है, ध्यान से देखिएगा। देखो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो आपके हेडिंग है ना, हेडिंग की बेस पर हम इसको अप्लाई करेंगे। तो हेडिंग को ना इसका मर्ज हटाना है ताकि हम इसका फिल्टर या सॉर्ट हम अप्लाई कर पाएँ। तो देखो 5 और 6 जो रो है इसको सेलेक्ट कर लेना, मर्ज को यहाँ पर अनटिक कर देना, तो ये हट जाएगा। तो ये जो डेटा है सॉर्ट करने के लिए मुझे ये एक रो चाहिए होती है। जैसे ये मैं रो नंबर 6 ले लेता हूँ, इसको मैं कलर कर देता हूँ कोई सा, ये वाला ले लेते हैं, चलो ठीक है, 6 नंबर रो से। आ, ये जो टैक्स का रेट है, यहाँ पर मैं हेडिंग ले लेता हूँ, इसको कॉपी करके पेस्ट कर लेता हूँ, कंट्रोल सी और कंट्रोल we. तो ये जो टैक्स का रेट है इसकी बेस पर हम इसकी सॉर्टिंग कर देंगे और बहुत वन क्लिक में ये जो है हमारा डेटा क्लीन हो जाएगा। अब मैं एक काम करता हूँ, ये जो हेडिंग के ऊपर का पार्ट है ना, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ ताकि मैं इसको वन क्लिक में पूरा डेटा सेलेक्ट कर पाऊँ। ये इमेज है, इसको भी डिलीट कर लेते हैं। ठीक है, पूरा डेटा मैंने सेलेक्ट कर लिया, बस मेरे पास हेडिंग हेडिंग है। पूरा डेटा आपको एक साथ सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप जाना है सॉर्ट एंड फिल्टर में, कस्टम सॉर्ट में चले जाना। ठीक है, इसका शॉर्ट तक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ, ऑल्ट डी एस, ये दबाओगे तो आ जाएगा। अब यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना, माई डेटा हैज़ हेडर, यानी कि मेरे पास हेडिंग है। इसके बाद हम जाएंगे, यहाँ पर मैं ले लेता हूँ रेट, तो रेट के हिसाब से मुझे सॉर्टिंग करना है। देखो एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ पहले, जो डेटा हमारा काम का है वो है ये वाला, इसको मैं कट करता हूँ। ये देखो ये काम का है ना, ये हमें चाहिए। इसके आगे पड़ा हुआ है रेट, ये हमारा रिपीट हो रहा है, टोटल वाली लाइन है, ये रिपीट हो रही है और ये बोल्ड हो रही है और यहाँ पर कोई रेट नहीं है। अगली लाइन हमारी है उसमें पूरा डेटा खाली है। तो अगर हम रेट के हिसाब से सॉर्टिंग कर दें तो हमारा डेटा एक जगह क्लीन हो गया आ जाएगा। तो चलिए अब मैं बता देता हूँ आपको, alt D S, my data has header, और अब यहाँ पर मैं कहता हूँ भाई रेट के हिसाब से सॉर्टिंग हो जाए और ओके जैसी करूँगा तो अब देखो क्या हुआ, देखो वन क्लिक में हमारा डेटा सॉर्ट हो चुका है। और यहाँ पर 0% वाले ऊपर आ गए, फिर 5% टैक्स वाले, फिर 12% और फिर 18, और जो हमारा बोल्ड था डेटा वो यहाँ पर आ गया और जो ब्लैंक था वो सबसे नीचे पहुँच गया होगा, देखो जो कि दिखाई नहीं देगा आपको, है ना। तो अब जो बोल्ड वाला डेटा है उसको यहाँ से हम इसको सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके नीचे तक, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, तो ये सेलेक्ट हो गया है। आप एक बार मैनुअली चेक कर लेना कि सही एरिया सेलेक्ट हुआ है या नहीं। देखो सारा हमारा जो जो डिलीट करने लायक है वही यहाँ पर सेलेक्ट हुआ है। राइट क्लिक करेंगे और डिलीट कर देंगे, या फिर कंट्रोल माइनस इसका शॉर्टकट है। तो हमारा डेटा जो है बिल्कुल क्लीन हो चुका है। अब आप पार्टी वाइज सॉर्ट कर लो इसको, या फिर जी GST number wise, यहाँ मैं ले लेता हूँ GST number, तो GST नंबर वाइज दोबारा से मैं सॉर्टिंग लगा दूंगा इसमें, ऑल्ट डी एस, और यहाँ पर अब मैं कर देता हूँ GST नंबर और ओके। तो हमारा पार्टी वाइज जो है सॉर्टिंग हो जाएगा। अट्ठारह परसेंट जो ऊपर था वो आ गया, ज़ीरो परसेंट। तो मतलब हमारा डेटा, कहने का मतलब यह है वन क्लिक में क्लीन हो चुका है। तो पिछली वीडियो में मैंने थोड़ा लॉन्ग तरीके से बता दिया था, इस वीडियो में मैंने आपको पूरा शॉर्ट में बताया है। एक लाइक ज़रूर कर देना। तो इस तरह से आप वन क्लिक में कर सकते हैं। और बाकी जो लोग एक्सेल को डीपली सीखना चाहते हैं, जो मेरे नए सब्सक्राइबर हैं उनको बता देता हूँ, एक एडवांस एक्सेल का कोर्स है मेरा, जिसमें MISReport, DashboardReport, सारा चीज़ें एक ही कोर्स के अंदर। 90 वीडियोज़ होती हैं कोर्स में, 80 प्रैक्टिस फाइल्स होती हैं, मेरी पर्सनल सपोर्ट भी होती है। तो ये आप अगर डीपली सीखना चाहें एक्सेल को तो को जो है ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वेबसाइट पे यहाँ पर आप वीडियो के नीचे नंबर आ रहा होगा, अगर कुछ पूछना है तो कॉल कर सकते हैं। और बाकी डायरेक्टली अगर आप परचेज़ करना चाहें तो वेबसाइट का ये एड्रेस दे दिया है, जाकर डायरेक्टली भी परचेज़ कर सकते हैं। ऑटोमेटिकली आपको लिंक आएगा, हाथों हाथ पेमेंट करते ही ऑटोमेटिकली लिंक आ जाएगा, ठीक है। चलिए, वीडियो हेल्पफुल लगी तो लाइक कर देना, और इसी तरह से कोई आपकी क्वेरी है तो नीचे कमेंट में लिख सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा उस टॉपिक पे वीडियो बना के डाल दूंगा, अगर वो टॉपिक ऐसा होगा कि उसमें वीडियो बनानी चाहिए, ठीक है। मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.